नमस्कार, मैं हूं राजेंद्र धमीजा। आप देख रहे हैं मेरा चैनल Astro Sobhagya. 17 जनवरी 2023 तक शनि ग्रह मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। 17 जनवरी को रात्रि दस बजकर नौ मिनट पर शनि ग्रह का राशि परिवर्तन मकर राशि से कुंभ राशि में होगा। मैं आपको शनि ग्रह के इस राशि परिवर्तन से पहले और इसके बाद आपकी राशि पर पड़ने वाले प्रभाव और होने वाले महत्वपूर्ण परिवर्तनों के संबंध में जानकारी दूंगा। शनि ग्रह का यह गोचर कैसा रहेगा, किसके लिए शुभ व किसके लिए अशुभ, किसकी sadhe sati खत्म होगी, किसकी शुरू होगी, किसका dhaiyya खत्म होगा, किसका चलेगा, किसको अचानक लाभ मिलने लगेगा और किसका लगाया हुआ धन भी डूबने का योग बनेगा, यह सब बताऊंगा मैं आपको। आपके सामने जो भी परेशानी आने वाली है उसे कैसे दूर करना है, इस सब के उपाय भी मैं आपको बताऊंगा। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, ताकि ज्योतिष संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में आपको मिलती रहे। sadhe sati को समझने के लिए सबसे पहले शनि ग्रह के सामान्य कारकत्वों की जानकारी होना आवश्यक है। शनि ग्रह सामान्यतः जिन वस्तुओं का कारक है वे हैं आलस्य, रुकावट, कष्ट, रोग, विरोध, दुख, मृत्यु, दास दासी, आयु, झूठ बोलना, वृद्धावस्था, नसें, परिश्रम, राख, काले अनाज, लोहा, शूद्र, लंगड़ापन, शक्ति का दुरुपयोग, पुराना तेल, लकड़ी, विष आदि। शनि ग्रह जन्म कुंडली में शुभ स्थिति में हो तो वह व्यक्ति को दीर्घायु, कठोर और लंबे समय तक परिश्रम की क्षमता देने वाला, धनवान, कुशल राजनीतिज्ञ, धार्मिक विचारों वाला, पैतृक संपत्ति व वाहनों से युक्त, गंभीर, शत्रुनाशक, आविष्कारक और गुप्त विद्याओं का ज्ञाता बनाता है। बलवान शनि जमीन जायदाद व मकान आदि में वृद्धि करता है। ऐसा व्यक्ति नए नए मकान बनाता है और दूसरों की भी सहायता करता है।
जन्म कुंडली में शनि ग्रह यदि अशुभ प्रभाव में हो तो वह व्यक्ति को निर्धन, आलसी, दुखी, कम शक्तिवान, व्यापार में हानि उठाने वाला, नशीले पदार्थों का सेवन करने वाला, अल्पायु, निराशावादी, जुआरी, कान का रोगी, कब्ज का रोगी, जोड़ों के दर्द से पीड़ित, वहमी, उदासीन, नास्तिक, बेईमान, तिरस्कृत, कपटी, अधार्मिक तथा मुकदमे व चुनावों में पराजित होने वाला बनाता है। ऐसे व्यक्ति प्राय सभी कामों में देरी करने वाले होते हैं और अपने महत्वपूर्ण कामों को भविष्य में पूरा करने के लिए टालते रहते हैं। शनि की महादशा 19 वर्ष की होती है, काफी लंबी, साढ़े सात ही साढ़े सात साल की होती है और dhaiyya अढ़ाई वर्ष की होती है। मकर व कुंभ शनि की अपनी राशियां हैं। तुला राशि में यह उच्च होता है और mesh rashi में नीच स्थिति में होता है। जन्मपत्री में शनि अपने गोचर में तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में शुभ फल देता है। शेष भावों में यह खराब फल देता है। इसीलिए शनि के गोचर से सबको डर लगता है। गोचर को हम चंद्र लगन से ही देखते हैं। चौथे या आठवें भाव में जब शनि आता है तो इसे लघु कल्याणी dhaiyya का नाम दिया जाता है। शनि जब किसी राशि से बारहवें स्थान में आता है तो sadhe sati के समय का आरंभ होता है। जन्म राशि पर शनि होने से sadhe sati का मध्य होता है और जन्म राशि से अगले भाव में जब शनि आता है तो sadhe sati का अंतिम चरण होता है। शनि की sadhe sati से सबको डर लगता है। सबसे पहले समझते हैं sadhe sati होती क्या है। sadhe sati का सीधा अर्थ है साढ़े सात वर्ष का समय। sadhe sati का संबंध शनि ग्रह के चंद्र राशि से गोचर से ही है। शनि ग्रह के गोचर यानी sadhe sati को जन्म समय के चंद्रमा से देखते हैं, यानी आपकी जन्म राशि से देखते हैं, लगन से नहीं। चंद्रमा से इसलिए देखते हैं क्योंकि चंद्रमा को मन कहा जाता है। चंद्रमा भाग्य का भी कारक है। शनि अशुभ प्रभाव देने वाला ग्रह माना जाता है। इसे आप ऐसे समझ लें कि जब आपकी जन्मपत्री में स्थित चंद्रमा पर शनि ग्रह का प्रभाव पड़ता है तो वह विचलित होता है, जिससे आपका मन अस्थिर होता है, निराश होने लगता है और आपका भाग्य भी विपरीत रूप से प्रभावित होता है। इसीलिए शनि ग्रह से सब लोग डरते हैं। यह जरूरी नहीं कि शनि सबको खराब प्रभाव ही देगा, फिर भी यह डर बना रहता है कि जब शनि की sadhe sati आएगी तो सब कुछ इस तरह से खराब हो जाएगा कि निराशा बढ़ेगी और भाग्य उल्टा हो जाएगा।
शनि ग्रह नवग्रहों में सबसे धीरे चलने वाला ग्रह होता है। sadhe sati की अवधि कुल साढ़े सात वर्ष की होती है। अधिकांश व्यक्तियों के जीवन में यह समय प्रायः काफी महत्वपूर्ण, संघर्षपूर्ण व कष्टप्रद होता है। शनि ग्रह के प्रभाव के कारण अत्यधिक परिश्रम करना पड़ता है तथा प्रायः उस परिश्रम का फल भी काफी कम मिलता है। मानसिक व शारीरिक रूप से कष्ट उठाने पड़ते हैं। इसी कारण sadhe sati का डर मन में बैठ जाता है। आपकी sadhe sati कब शुरू होगी तथा कब तक रहेगी, आपको इसके क्या प्रभाव मिलेंगे तथा इस अवधि में आपको क्या-क्या उपाय करने चाहिए, इस सब का विवरण मैं अलग से दे रहा हूं। यह विवरण तथा उपाय सामान्य है और संबंधित राशि के अधिकांश लोगों पर लागू होते हैं। देश काल पात्र के आधार पर इनमें परिवर्तन हो सकता है। अपनी आयु, स्थान की भौगोलिक स्थिति, सामाजिक परिस्थितियों तथा आपके व्यवसाय के आधार पर इन परिणामों में परिवर्तन आवश्यक है। sadhe sati के बारे में एक बात और समझ लें। sadhe sati का पहला चक्र यानी पहले साढ़े सात साल बचपन में आते हैं। इसका अधिकतर प्रभाव स्वास्थ्य, शिक्षा तथा माता-पिता पर होता है। दूसरा चक्र युवा अवस्था में आता है। इसका प्रभाव पारिवारिक जीवन, कार्यस्थिति तथा आर्थिक व्यवस्था पर पड़ता है। sadhe sati का तीसरा चक्र प्राय वृद्धावस्था में आता है। इसका प्रभाव स्वास्थ्य, मान प्रतिष्ठा तथा आर्थिक स्थिति पर अधिक पड़ता है। वर्ष 2023 में किसकी sadhe sati चलेगी और उसका किस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अब मैं उसकी चर्चा करता हूं। सबसे पहले बात करता हूं शनि के वर्तमान गोचर की। 29 अप्रैल 2022 को शनि ग्रह ने मकर राशि से कुंभ राशि में प्रवेश किया। 5 जून को शनि ग्रह कुंभ राशि में वक्री अवस्था को प्राप्त हुए और 12 जुलाई 2022 को शनि ग्रह ने वक्री अवस्था में मकर राशि में प्रवेश किया। वक्री का अर्थ होता है टेढ़ा या उल्टा चलना। वास्तव में कोई भी ग्रह उल्टा नहीं चलता। सूर्य से एक विशेष दूरी होने पर सभी ग्रह उल्टे चलते हुए प्रतीत होते हैं। जैसा स्पष्ट दिखाई देता है, ज्योतिष में हम उसे वैसा ही मानते हैं। हम जानते हैं सूर्य स्थिर है, पर यह हमें हर रोज चलता हुआ दिखाई देता है। इसीलिए हम इसकी गति को राशि और अंशों में मानते हैं।
यही स्थिति पृथ्वी की भी है। पृथ्वी लगातार अपनी धुरी पर घूम रही है, पर हम इसे स्थिर मानते हैं क्योंकि यह हमें स्थिर ही दिखाई देती है। जो जैसा दिखाई दे वही सत्य होता है। अब शनि ग्रह की आगे बात करते हैं। 23 अक्टूबर 2022 को शनि ग्रह मार्गी होंगे और 17 जनवरी 2023 को कुंभ राशि में फिर से प्रवेश करेंगे। कुंभ राशि में shani ka gochar 29/3/2025 तक रहेगा। इस सारे विवरण से आप यह समझ लें कि 17 जनवरी 2023 को जब शनि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो धनु राशि की sadhe sati का तीसरा चरण समाप्त हो जाएगा, यानी धनु राशि की sadhe sati पूरी तरह खत्म हो जाएगी। मकर राशि की sadhe sati का दूसरा चरण समाप्त होगा और तीसरा चरण चालू हो जाएगा। कुंभ राशि की sadhe sati का पहला चरण समाप्त होकर दूसरा चालू होगा और मीन राशि की sadhe sati का पहला चरण आरंभ होगा। 17 जनवरी 2023 को जब शनि ग्रह कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो किस राशि पर उनके गोचर का क्या प्रभाव होगा, इसकी जानकारी मैं हर राशि के लिए अलग-अलग वीडियोस में आपको दे रहा हूं। अपनी राशि का वीडियो आप देखकर पूरी जानकारी ले लें। तो यदि कोई उपाय आदि भी आवश्यक हो तो वह भी जान लें। आपने सारी जानकारी को ध्यान से सुना और समझा, इसके लिए धन्यवाद। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें। इसे अपने मित्रों व परिचितों के साथ शेयर भी करें ताकि सभी को ज्योतिष संबंधी आवश्यक जानकारी मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।